राम राम भाई सभी साथियों को जितने भी अपने हर्याना CETी गुरूप D की त्यारी करने वाले भाई बैने सभी को राम राम हर्याना CETी गुरूप D को लेकर आज की क्या ख़बर है बिल्कुल डिटेल में हम चर्चा करेंगे और साथ में ही आप सभी के लिए एक अच्छी खबर भी है अच्छी खबर का मतलब यह है कि आपके फाइदे की चीज है तो मैं सारी चीज आपको बताने वाला हूँ उससे पहले आप चैनल पे नए है तो प्लीज सब्सक्राइब कर लीजेगा और वीडियो अगर पसंद आए तो लाइक भी कर दीजेगा आए स्टार्ट करते हैं तो भाई हम आजाते हैं सबसे पहले खबर के उपर तो हर्याना करमचारी चैन आयोग मतलब H.S.S.E. ने गुरूप D के CET जो एक्जाम होना है उसके रिगार्डिंग N.T. के साथ में एक मीटिंग की है मीटिंग में ये फैसला लिया गया है कि 21 और 22 अक्टूबर को एक्ज इसने भी एक्जाम सेंटर होंगे उनकी रिपोर्ट जो है वो मंगवाई जाएगी और एक्जाम सेंटर जो होंगे वो 10 तारीक को जो फैसला लिया जाएगा कि किस किस से एक्जाम सेंटर पे एक्जाम लेंगे और किस के उपर एक्जाम में नहीं लेंगे तो बाकी ये भरत है और साथ में ही मैं आप सभी को पता दूं कि यहां पर वेकेंसी जो है वो 13,536 पद है जो टोटल गुरूप D के थरू बरे जाने है तो यहां पर अभी इसके रिगार्डिंग भी किस रिपार्टमेंट में कितनी वेकेंसी है इसका भी जल्दी ही पता लग जाएगा लेकिन अभी तक आपके 13,536 ऐसे पद हैं जिनके लिए 21 और 22 अक्टूबर को आपका एक्जाम जो है वो कंडर्ट करवाया जाएगा तो यह तो हो चोगे गुरूप D के एक्जाम समझेद बात लेकिन इसके अलावा आप सभी के लिए एक खबर और है वो खबर यह है भाई आप गुरूप D के त्यारी कर रहे हैं तो आपको पता होगा आपकी आएगी हरियना जिक के 25 नमबर की 25 नमबर में बाई डेली रात को हम साड़े नो बजे क्विज स्टाट कर दिया हमने 9-30 प्यम पर डेली क्विज होती है एक क्विज होएगी एक क्विज में होते हैं 50 क्विजन्स 50 क्विजन्स हैं अभी आपके पास में काफी टाइ ठीक है और साथ में ही इसके अलावा कुछ और सटी मट्रीयल भी आपको मैं इसी गरूप पर पर प्रोवाइड कर दूँगा टेली ग्राम गूरूप जो है जो है जो इस तरीके से क्यूशन आएंगे जो भी क्यूशन होंगे वो आपने सही आंस्वर आपको पता लग जाए तो आपकी तयारी जो है वो थोड़ी और बढ़िया हो पाएगी यहां पर आप सभी के लिए डेली रात को साड़े नौ बजी हमने कुई स्टाट कर दी है तो अभी डेस्क्रिप्टिन में लिंक मिल जाएगा वहां पर आप टेलिग्राम गुरूप को जोईन कर सकते हो और डे आप